जिस प्रकार आकाश से गिरा हुआ जल कोई न कोई रास्ते से समुद्र में पहुंच ही जाता है, उसी प्रकार निस्वार्थ भाव से की गई कोई भी मनुष्य की सेवा या प्रार्थना भी किसी न किसी रास्ते से ईश्वर तक पहुंच ही जाती है। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में और मासिक राशिफल अप्रैल 2023 के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड कन्या राशि के लिए है और यह राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। हर मासिक राशिफल के विशेष एपिसोड में उस माह में होने वाले ग्रह राशि परिवर्तन के साथ साथ बहुत सारे सेक्टर्स पर भी विश्लेषण करते हैं और इस बार भी वही करेंगे। सबसे पहले आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट पर, फिर आपके पारिवारिक सुख पर, शिक्षा और संतान सुख पर, आपके स्वास्थ्य और शत्रुओं के बारे में, दाम्पत्य सुख और गृहस्थ सुख के बारे में, साथ ही साथ उन लोगों के बारे में भी बात करेंगे जिसकी कोई गहरी फ्रेंडशिप चल रही है या वो लोग जो कोई रिलेशनशिप में है। और फिर विस्तार से विश्लेषण करेंगे आपकी जॉब, बिजनेस, कैरियर या प्रोफेशन के बारे में। और अंत में मैं आपको बतलाऊंगा इस राशिफल को वो उपाय जिससे इस राशिफल को आप अपने लिए अनुकूल बना सकते हैं, लाभदायक बना सकते हैं, या जो कुछ भी आपके साथ में प्रॉब्लम होने वाली है उससे आप सावधान हो सकते हैं। तो आइए अब आरंभ करते हैं कन्या राशि के लिए मासिक राशिफल अप्रैल 2023। और सबसे पहले मैं बता रहा हूं आपको आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट के बारे में। जहां तक इनकम का, गेन का, प्रॉफिट का प्रश्न है, राशि से इलेवेंथ हाउस लाभ भाव से इसका विचार किया जाता है। लाभ भाव पर बृहस्पति की उच्च की दृष्टि बहुत कमाल कर रही है और ये निरंतर आपको 21 अप्रैल 2023 तक सुख मिलता रहेगा। और ऐसी स्थिति में जो जॉब वाले लोग हैं वो भी भरपूर एप्रिसिएशन पाएंगे। तो जो लोग फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए स्थितियां सबसे ज़्यादा बेस्ट है। और जो बिजनेसमैन है वो यहाँ पर रिस्क ले सकते हैं, डेयरिंग कर सकते हैं, उत्साह के साथ में, कॉन्फिडेंस के साथ में कामकाज कर सकते हैं, तो उनको भरपूर लाभ मिलने के योग बनेंगे। आप में से जो भी लोग लिक्विड का काम करते हैं, चाहे मिनरल वाटर का काम करते हैं, दूध का काम करते हैं, कोल्ड ड्रिंक का काम करते हैं, परफ्यूम का काम करते हैं, टूर्स एंड ट्रेवलिंग या टूरिज्म से संबंधित कोई भी कामकाज करते हैं, आपके लिए ये समय काल अप्रैल बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। आप शानदार कामकाज कर सकते हैं, आप बहुत शानदार गेन कमा सकते हैं। और साथ ही साथ जिन लोगों का कोई ड्यूज़ है उन लोगों को भी थोड़ी सी एफर्ट करने पर वो ड्यूज़ मिल सकते हैं। वो ड्यूज़ चाहे एरियर हो सकता है, वो ड्यूज़ चाहे आपके बिजनेस का पैसा हो सकता है या उधार दिया हुआ पैसा हो सकता है, वो आपको वापस मिल सकता है। अप्रैल 2023 में ही आप में से जो लोग मार्केटिंग या इंश्योरेंस का काम करते हैं, जो लोग दुकानदार हैं या छोटे छोटे एजेंसी बिजनेस वाले हैं, या वो लोग जो घूम घूम करके अपना सामान बेचते हैं, चाहे वो फेरी वाले बोल सकते हैं, सब्जी वाले बोल सकते हैं, फल वाले बोल सकते हैं, या और कोई ढंग से जो सड़क पर अपना सामान बेचते हैं उसकी बात कर सकते हैं, उन लोगों के लिए भी अप्रैल 2023 बहुत फ़ायदेमंद है। अर्थात उनको कम मेहनत में ज़्यादा एप्रिसिएशन मिलेगा, या ये भी बोल सकते हैं कि उनके हाथ खाली नहीं रहेंगे, उनको संतुष्टि मिलने वाली है। तो कागज़, कपड़ा, प्रिंटिंग, टेक्सटाइल से संबंधित या जो लोग पत्रकार हैं उनकी बात कर सकते हैं, स्टैंड अप आर्टिस्ट की बात कर सकते हैं, टेलीकॉम सेक्टर की बात कर सकते हैं, जो लोग क्रिएटिव आर्टिस्ट हैं, म्यूजिशियंस हैं या राइटर्स हैं, उनके लिए भी अप्रैल 2023 बहुत ज़्यादा सफलता का, एप्रिसिएशन का है। उनको भरपूर मौके भी मिलेंगे, तो साथ ही साथ यात्राओं का आनंद भी उनको मिलने वाला है। तो अप्रैल 2023 में और स्पेशली 21 अप्रैल 2023 तक आप में से जो भी लोग बैंकिंग सेक्टर के लोग हैं, फाइनेंशियल ब्रोकरेज का काम करने वाले लोग हैं, गिरवी का काम करने वाले लोग हैं, या फिर राजनीतिक क्षेत्र के लोग हैं, बेकरी, कन्फेक्शनरी, यूटेंसिल से संबंधित कामकाज करने वाले लोग हो सकते हैं, उनके लिए यहाँ पर स्थितियाँ बहुत फ़ायदेमंद है। और यूँ भी ये सीजन शादियों का सीजन है, अक्षय तृतीया पर सबसे ज़्यादा शादियाँ होती है, तो जो भी लोग मिठाई का काम करते हैं, कैटरिंग का काम करते हैं, टेंट हाउस का काम करते हैं, उनके लिए यहाँ पर इवेंट एंड एंटरटेनमेंट का काम करते हैं, उनके लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा गेन, बहुत ज़्यादा काम करने का या बहुत फ़ायदा कमाने का समय है। तो आपको यहाँ पर शानदार मेहनत करनी है, जी तोड़ मेहनत करनी है और उसमें शानदार आपको गेन कमाना है, अर्थात एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अनएक्सपेक्टेड गेन की यहाँ पर आपके लिए गुंजाइश बनी हुई है। आइए अब बात करें इन्वेस्टमेंट की। राशि से सेकंड हाउस से इन्वेस्टमेंट पर विचार किया जाता है और इन्वेस्टमेंट के भाव का अधिपति शुक्र है, जो वापस अपनी खुद की राशि को देखते हैं। राहु की भी दृष्टि शुक्र पर है या सेकंड हाउस पर है। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर 22 अप्रैल 2023 से बृहस्पति की दृष्टि भी सेकंड हाउस पर धन और संपत्ति भाव पर होने से आपको इन्वेस्टमेंट में भी सुख मिलने वाला है, अर्थात सपोर्ट मिलने वाला है। तो ऐसी स्थिति में जो भी गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, गोल्ड बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या जो ऑर्नामेंट्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनके लिए तो सही समय है ही। जो कमोडिटी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो भी गोल्ड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, वो चावल में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और जो स्क्रिप्ट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो लोग आईटी सेक्टर की कंपनियों में, बैंकिंग सेक्टर की कंपनियों में, फाइनेंशियल जो कंसल्टेंसी वाली कंपनियां होती है या स्टॉक मार्केट से संबंधित जो कंसल्टेंसी आपको प्रोवाइड कराती है उनमें, एमएनसी के कोई भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट से संबंधित कोई भी आपको शेयर्स मिल जाते हैं उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पर जेम्स एंड ज्वेलरी, गोल्ड या फिर बेकरी और कन्फेक्शनरी का भी कोई स्क्रिप्ट मिल जाए उसमें भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं 22 अप्रैल 2023 के बाद, या ये बोल सकते हैं इक्कीस अप्रैल 2023 के बाद में इन्वेस्टमेंट करना आपके लिए शुभ रहेगा, योग्य रहेगा।
आइए अब बात करें आपके पारिवारिक सुख की। राशि से फोर्थ हाउस से सुख भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। सुख भाव के अधिपति बृहस्पति हैं जो राशि से सप्तम भाव में विराजमान है, दो केंद्र के अधिपति हैं, फिर भी बृहस्पति यहाँ पर ये पंच महापुरुष में से एक योग अंश योग का निर्माण कर रहे हैं। तो ये बृहस्पति की स्थिति तो बहुत ज़्यादा सुखद है। और यों भी 22 अप्रैल 2023 से बृहस्पति सुख भाव पर दृष्टिपात भी करेंगे, तब और ज़्यादा स्ट्रेंथ पनपेगी या और ज़्यादा सुख की स्थिति बन जाएगी। स्पेशली जमीन जायदाद में स्थिति आपकी बलवान होगी। जो भी प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो स्थिति आपकी शानदार होगी, आपको परिवार का सुख मिलेगा। और यहाँ पर जमीन जायदाद का जो कारक होता है वो मंगल, उनकी भी दृष्टि संबंध से फायदा उठाने के योग है। अर्थात हर हालत में आप जमीन जायदाद पर, प्रॉपर्टी पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, चाहे वो पेरेंटल प्रॉपर्टी होती है उस पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, उसको आप बिल्डअप कर सकते हैं, रिनोवेशन करा सकते हैं। और या फिर जो प्रॉपर्टी से संबंधित कोई भी वाद विवाद है उस पर पैसा खर्च कर सकते हैं, वो विवाद सुलझाने की दिशा में आप अग्रसर हो सकते हैं, वो आप एक प्रकार से लीड रोल निभा सकते हैं। क्योंकि जब मामले उलझ जाते हैं तो उसमें पैसा खर्च करना पड़ सकता है, लॉयर आपको रखने पड़ सकते हैं और उसमें अच्छा खासा पैसा खर्च होता है। और जो पैसा खर्च करता है वो ही सबसे ज़्यादा गेन कमाता है। वो स्थिति आप अग्रणी होकर के कर सकते हैं, क्योंकि यह स्थितियाँ आपकी बहुत अच्छी डेवलप हो रही है। आपके पेरेंट्स के साथ में ट्यूनिंग बहुत अच्छी जमेगी, तो साथ ही साथ आपको परिवार वालों का सुख भी मिलेगा। स्पेशली छोटे भाई बहनों का सपोर्ट आपको यहाँ पर भरपूर ढंग से मिलेगा। फाइनेंशियल सपोर्ट चाहिए वो भी आपको पेरेंट्स से मिलेगा। तो यहाँ पर स्थितियाँ आपके पारिवारिक सुख के मामले में बेहतरीन हो रही है। अप्रैल एंड होते होते आप काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करेंगे। व्हीकल खरीदना चाहते हैं तो ये समय बहुत अच्छा है, और जो लोग कॉमर्शियल व्हीकल खरीदने के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए और ज़्यादा बेटर स्थिति है। ये सुखद स्थिति है, सुखमय स्थिति है, उसमें आपको इन्वेस्टमेंट करना या डील करना बेटर रहेगा। आइए अब बात करें शिक्षा और संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से शिक्षा और संतान सुख का विचार किया जाता है। इस भाव के अधिपति शनि है जो राशि से सिक्स्थ हाउस में विराजमान है और शनि यहाँ पर शुभ माने जाते हैं। मंगल की अपनी उच्च राशि पर दृष्टि है, तो ऐसी स्थिति में अप्रैल 2023 में आप एजुकेशन के मामले में जो भी एग्ज़ाम होने वाले हैं उनके लिए स्थितियां बहुत बेटर है, चाहे कोई भी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम हो। यहाँ पर आपको एजुकेशन की स्थितियां बहुत अच्छी है, सपोर्ट मिल रहा है, कॉन्फिडेंस आपका शानदार है और आपको सपोर्ट या सक्सेस भी ज़बरदस्त मिलने वाली है। स्पेशली वो लोग जो डिफेंस का एग्ज़ाम देने वाले हैं या स्पोर्ट्स से संबंधित कोई भी एग्ज़ाम देने वाले हैं या उनका टूर्नामेंट होने वाला है, उसमें स्थितियाँ उनकी सबसे ज़्यादा बेस्ट है।
आप में से वो लोग जो लॉ का कोई एग्ज़ाम देने वाले हैं या एग्रीकल्चर से संबंधित या माइनिंग इंजीनियरिंग से संबंधित कोई स्टडीज़ कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा सुखद स्थितियां हैं। तो साथ ही साथ जो कंप्यूटर इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित कोई कोर्स कर रहे हैं, ठीक, चाहे वो डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं या कोई डिग्री कर रहे हैं, आपके लिए स्थितियां बहुत बेटर, बहुत शानदार बनी हुई है। और आपका यदि अप्रैल माह में कोई एग्ज़ाम है, इंटरव्यू है, कोई डिबेट है, तो आपको शानदार सफलता मिलने के योग है। जो भी लोग शनि से संबंधित कोई भी सब्जेक्ट लिए हुए हैं, ठीक है, चाहे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स के स्टूडेंट हैं, मेडिकल या नॉन मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं, mechanical engineering, chemical engineering, aviation, research field या पीएचडी जो कर रहे हैं या स्पेस साइंस से संबंधित कोई भी स्टडीज़ कर रहे हैं, उनके लिए भी स्थितियां बहुत बेहतरीन है। आपकी ग्रास्पिंग, आपकी नॉलेज बढ़ेगी, आपका कॉन्फिडेंस बहुत शानदार होगा और आप जो भी चीज़ में आगे बढ़ना चाहते हैं, जो भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं, एंट्रेंस का कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, उसके भी उसके लिए भी स्थितियां बहुत सुखद है, बहुत शानदार है। और आने वाले समय में जो लोग सीए के जो एग्ज़ाम देने, मई के एग्ज़ाम देने, मई में एग्ज़ाम होते हैं सीए के या एनईटी के, नीट के एग्ज़ाम होने वाले मई में, उसमें भी स्थितियां आपकी बहुत बेटर है, क्योंकि मंगल यहाँ पर काफ़ी लंबे समय तक अर्थात 10 मई तक निरंतर आपको सपोर्ट करते रहेंगे। और उसके बाद में भी मंगल अपनी नेगेटिव राशि, नीच राशि में चले जाएंगे, तब भी मंगल की दृष्टि उच्च राशि पर अर्थात शिक्षा संतान भाव पर रहेगी, उसका सुख या उसकी जो स्ट्रेंथ है, सपोर्ट है, वो आपको मिलता रहेगा। तो ऐसी स्थिति में शिक्षा के मामले में आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं या बहुत ज़्यादा रिलैक्स महसूस कर सकते हैं, कंफर्टेबल महसूस कर सकते हैं, क्योंकि आपका रिजल्ट बहुत शानदार रहने वाला है। आइए अब बात करें संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से संतान सुख के बारे में विचार किया जाता है। यही ग्रह की स्थितियां, यही ग्रहों की दृष्टियां ही काम करेंगी। तो ऐसी स्थिति में संतान से सुख मिलेगा, संतान से सपोर्ट मिलेगा और जिनकी संतान कोई स्पोर्ट्स में है या डिफेंस में है या जोखिम वाले कामों में है, उनको शानदार सक्सेस मिलने के योग हैं। अर्थात आपको गौरव और साथ ही साथ प्रसन्नता मिलने के योग हैं। दोनों ही स्थितियों में आप यहाँ पर कॉन्फिडेंट होने वाले हैं या ये बोल सकते हैं आपको गौरवान्वित होने के पल मिलने वाले हैं। संतान से संबंधित जो भी एफर्ट आप करेंगे, चाहे उनके एडमिशन के लिए, चाहे उनकी प्रॉपर्टी के लिए, उनके विवाह के लिए, वो काम आपको आपसे होने वाले हैं, अर्थात उसकी सफलता का श्रेय, उसका यश आपको मिलना तय है। तो ऐसी स्थिति में संतान के कैरियर के प्रति आपको संतुष्टि मिलेगी। संतान जो भी एफर्ट कर रही है वो सही दिशा में सही ढंग से एफर्ट करती हुई दिखाई देगी और वो आपके लिए खुशी की बात होगी। हर पेरेंट्स के लिए खुशी की बात होती है, तो आपको भी वो खुशी मिलने के पल हर हालत में मिलने तय हैं। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य के बारे में और आपके विरोधियों शत्रुओं के बारे में राशि से सिक्स्थ हाउस से रोग भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। और रोग भाव के स्वामी स्वयं शनि है जो कि स्वग्रही है, और राशि से सिक्स्थ हाउस में शनि को बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। और यों भी ज्योतिष का एक सिद्धांत है कि जो गर्म ग्रह हैं, पापी ग्रह हैं, वो राशि से थर्ड, सिक्स और इलेवंथ हाउस में बहुत शुभ माने जाते हैं। और शनि भी यहाँ पर आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखद है, बहुत ज़्यादा शुभ है। इसलिए आपको रोग के मामले में, नेगेटिविटी के मामले में बहुत ज़्यादा सेफ्टी है। लेकिन फिर भी नौ ग्रह हैं, नौ ग्रहों में से जो भी ग्रह की स्ट्रेंथ नेगेटिव होगी वो आपको परेशान करेंगे या उससे संबंधित रोग परेशान करेंगे। सूर्य जो कि नाश भाव के स्वामी है, नाश का मतलब है अपमान, अपयश, कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, रोग, एक्सीडेंट, मृत्यु, ये सब कुछ नेगेटिव से संबंधित है, नाश से संबंधित है। उस भाव के अधिपति सूर्य हैं जो 14 अप्रैल 2023 को राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में आ जाएंगे, राहु के साथ में युति करेंगे, अर्थात ग्रहण योग में आ जाएंगे। तो नेगेटिव भाव का स्वामी ही जब पीड़ित होगा या बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा तो उतना ही ज़्यादा घातक भी हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में जो लोग भी हार्ट पेशेंट है, जो लोग डिप्थीरिया के मरीज़ हैं, आइज इन्फेक्शन के मरीज़ हैं, उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो सकती है, परेशानी हो सकती है। और जो लोग कोई आंखों का ऑपरेशन कराने वाले, स्पेशली लेफ्ट आई का कोई ऑपरेशन आपका है 14 अप्रैल से 14 मई के बीच में, तो उसे पोस्टपोन करना ज़्यादा बेटर रहेगा। और जो लोग हाई ब्लड प्रेशर के मरीज हैं, हार्ट पेशेंट हैं, उन लोगों को वॉक वॉक करते समय भी, चाहे घर में ही वॉक करना छत पे, तब भी जो डॉक्टर एक स्पेसिफिक मेडिसिन देते हैं साथ में रखने की, वो आपको हर हालत में साथ में रखना जरूरी है, ये आप याद रखिएगा। साथ ही साथ जो लोग जो डिप्रेशन के मरीज हैं, जो अल्जाइमर्स, पार्किंसन या डेमेंशिया के मरीज हैं, उन लोगों को भी बहुत ज़्यादा सेफ रखना जरूरी है। आपके घर में, आपके परिवार में जो भी कन्या राशि के ऐसे मरीज हैं, आप उन पर विशेष नज़र रखें, क्योंकि इस समय उनको सेफ्टी की, उनको बहुत केयर की ज़रूरत है। आइए अब बात करें शत्रुओं की, विरोधियों की। अप्रैल 2023 में आपको आर्थिक आरोप लग सकते हैं, अर्थात कोई न कोई आपके ऊपर ऐसे आरोप लगाया जा सकता है, आपने टैक्स की चोरी की है, जीएसटी की चोरी की है, या आपने झूठे बिल बनाए हैं, ऐसा कुछ न कुछ आपके साथ में हो सकता है। इसलिए मान लो ऐसा कुछ हुआ है तो उसका जितनी जल्दी डिक्लेरेशन कर सकते हैं या उसकी रोकथाम कर सकते हैं वो करिए, अन्यथा आर्थिक आरोप वाली स्थितियां आपके खिलाफ इस्तेमाल हो सकती है। सरकारी विरोध का सामना आपको करना पड़ सकता है। सरकारी विरोध का मतलब है सरकारी आरोप लगना, कोई पेनल्टी लगना या आपको कोई नोटिस मिलना, ये हो सकता है। तो आपको उसके लिए मेंटली रेडी भी रहना है और ऐसी कोई चीज़ अगर गलती हो भी गई है तो उस गलती को कितनी जल्दी सुधार सकते हैं उसको सुधारने का प्रयास करना है। आइए अब बात करें आपके गृह सुख की, दाम्पत्य सुख की। राशि से सप्तम भाव से इसका विश्लेषण किया जाता है। सप्तम भाव के अधिपति बृहस्पति है जो स्वग्रही है।
यहाँ पर पंच महापुरुष में से एक योग हंस योग का निर्माण भी हो रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा बलवान स्थिति है। सप्तम भाव में सूर्य भी विराजमान है। सप्तम भाव में सूर्य कभी भी सुख देने का काम नहीं करते हैं और कोई भी कुंडली में सप्तम भाव में अगर बृहस्पति या शनि है तो उसका विवाह बहुत देरी से होता है, लेट लतीफ़ी में होता है। अतः विवाह की उम्र अगर मान लो 21 साल 25 साल मानते हैं तो उसका विवाह 28 साल 30 साल 35 साल के बाद में होता है, ऐसा सामान्य तौर पर देखा गया है। और सप्तम भाव में अगर सूर्य है तो गृहस्थ सुख में कोई न कोई समस्या, कोई न कोई बाधा, विपदा या वो सामान्य तौर पर जिसे सुख नहीं मिलना बोलते हैं वो स्थितियां का जन्म होता है। सुख नहीं मिलने के 100 कारण हो सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली जो रिजल्ट है वो एक ही माना जाता है कि दाम्पत्य सुख का अभाव है, दाम्पत्य सुख में बाधा है। तो सूर्य जिस भाव में भी होता है उसका सुख जलाने का काम करता है और ऐसी स्थिति में सूर्य को हमेशा सिक्स्थ हाउस में, एट्थ हाउस में, ट्वेल्थ हाउस में, नेगेटिव हाउस में अच्छा माना जाता है, क्योंकि सूर्य यदि पॉजिटिव हाउस में होगा तो उसको सुख को जलाने का काम करेगा। तो सप्तम भाव में दाम्पत्य सुख को जलाने का काम करेगा, आर्ग्यूमेंट ही होते रहेंगे, बहसबाजी होती रहेगी। तो ऐसी स्थिति में सूर्य को शुभ नहीं माना जा सकता है। तो 14 अप्रैल 2023 तक यहाँ पर आपको कुछ न कुछ विरोध का सामना करना पड़ सकता है, डोमिनेटिंग व्यवहार हो सकता है, या ये बोल सकते हैं छोटी छोटी बातों पर बहसबाजी हो सकती है, तुनक मिजाजी वाला व्यवहार देखने को मिल सकता है। उससे लेकर के आपको सेफ साइड में रहना है, अर्थात जब आपको मालूम पड़ जाए कि ऐसा हो सकता है तो उस चीज़ को अवॉइड करें, इग्नोर करें, और नहीं तो हाथ जोड़ करके खड़े हो जाए, वो ज़्यादा बेटर है कि हाँ भाई आप ही सही हो। सप्तम भाव में बृहस्पति शुभ माना जाएगा, लेकिन ये बृहस्पति भी 22 अप्रैल 2023 को अगली राशि में चले जाएंगे, राहु के साथ में युति करेंगे। उस सिचुएशन को ज्योतिष की भाषा में चांडाल योग कहा जाता है। बृहस्पति पीड़ित होते हैं, लेकिन फिर भी स्थितियां जो इस समय सूर्य के साथ में बृहस्पति की है उससे तो बृहस्पति आगे बढ़ जाएंगे, सप्तमेश आगे बढ़ जाएंगे, इतने ज़्यादा मारक वाली स्थिति में नहीं रहेंगे, क्योंकि सूर्य, क्योंकि माफ़ कीजिए बृहस्पति मंगल की राशि में चले जाएंगे। तो ये स्थिति है कि आपको अप्रैल में सब 14 अप्रैल तक नेगेटिविटी का सामना आपको करना पड़ेगा, या आपको सुख में बाधक बना की स्थिति रहेगी, कुछ न कुछ असंतोष आपको दिखाई देगा, या आपको खुद को अपने आप पर कंट्रोल करना पड़ेगा। इसके बाद में 22 अप्रैल से व्यर्थ की गलतफहमियां हो सकती है, मिसअंडरस्टैंडिंग वाला व्यवहार हो सकता है, या फिर फालतू की बहसबाजी से परेशान होना पड़ सकता है, या फिर स्वास्थ्य को लेकर के परेशान होना पड़ सकता है, उसको लेकर के सावधान होने की आवश्यकता है। लेकिन जिनका विवाह होने की बातें आसपास चल रही है उनको थोड़ा सा सीरियस होकर के जितनी जल्दी हो 2-3 मीटिंग करके 21 अप्रैल से पहले पहले सगाई संबंध को फाइनल करना चाहिए, शगुन वाली स्थिति में आ जाना चाहिए, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। अन्यथा वो बातें बहुत ज़्यादा पेंडिंग हो जाएगी, लेट लतीफ़ी वाली स्थिति हो जाएगी।
तो आइए अब बात करते हैं उन लोगों की जिनकी कोई प्रेम प्रसंग चल रहे हैं या जो गहरी फ्रेंडशिप में, कोई रिलेशनशिप में, उसके लिए राशि से फिफ्थ हाउस से विचार किया जाता है, सेवन्थ हाउस से विचार किया जाता है और शुक्र की इंपॉर्टेंस रहती है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर स्थितियाँ निरंतर आपको सपोर्ट कर रही है। राशि से फिफ्थ हाउस के अधिपति सपोर्टिव है, सप्तम भाव में बृहस्पति अच्छे सुखद है और शुक्र भी राशि से एट्थ हाउस में नेगेटिव नहीं है। छः अप्रैल को जब शुक्र अगली राशि में चले जाएंगे, भाग्य भाव में चले जाएंगे, तो स्थितियां और ज़्यादा बेटर ही होंगी। तो कोई न कोई बाहर घूमने फिरने का प्रोग्राम बन सकता है, आउटिंग का प्रोग्राम बन सकता है, या को, कोई अच्छा समय बिताने के लिए आपको इनको होटल में डिनर के लिए जा सकते हैं। या कहने का अर्थ है कि आपसी सामंजस्य यहाँ पर बेहतर तालमेल होता हुआ नजर आएगा, आपसी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, मेलजोल बढ़ेगा और एक दूसरे को समझने का भरपूर प्रयास करते नजर आएंगे। यहाँ पर नेगेटिव इन्वायरमेंट नहीं है, नेगेटिविटी नहीं है, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि आप मनमानी करेंगे या आप अपने आप को डोमिनेटिंग जो एटमॉस्फेयर में ले जाएंगे आप ही सही हैं, ये स्थिति नहीं हो सकती है। यहाँ दोनों का साथ का मतलब है दोनों ही इक्वल है, बराबर है। और हमेशा दोस्ती का मतलब प्योर ही होता है, दोस्ती का मतलब एक दूसरे का फ़ायदा उठाना नहीं होता है, ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए हमेशा। आइए अब बात करें आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस के बारे में। और ये सब कुछ राशि से दसम भाव से देखा जाता है। दसम भाव के अधिपति है बुध, जो कि राशि से अष्टम भाव में शुक्र के साथ में विराजमान है। बुध और शुक्र जब भी एक साथ में होते हैं उसे लक्ष्मी नारायण योग कहा जाता है। राशि से दसम भाव में मंगल विराजमान है, मंगल को दसम भाव में दिग्बली बोला जाता है। ऐसी स्थिति में यहाँ पर आप अपने कैरियर में इंफ्रास्ट्रक्चर वाले सबसे ज़्यादा बेस्ट स्थिति में रहेंगे। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए स्थितियां बहुत बेहतरीन है। जो जॉब चेंज करना चाहते हैं उनको भी अच्छे ऑप्शंस मिलेंगे। और अगर जॉब चेंज करना है तो आपको 21 अप्रैल से पहले पहले फाइनल आपको डिसीजन ले लेना चाहिए या इंटरव्यू मतलब जो अपॉइंटमेंट लेटर है वो हाथ में ले लेना चाहिए, अन्यथा फिर बात हवा हवाई हो सकती है, अर्थात हवा में ही बातें रह सकती है। आपको उन्होंने मौखिक बोल दिया और उसके बाद अपॉइंटमेंट लेटर आए नहीं, ऐसी स्थिति आ सकती है। इसलिए जितना जल्दी हो उतनी जल्दी फैसला करें। जो लोग प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए भी स्थितियां बहुत बेहतरीन है। अर्थात अप्रैल 2023 में जो स्थितियां चल रही है, जो भी आर्किटेक्चर है, जो प्लानर्स है, जो इंजीनियर्स हैं या जो कंस्ट्रक्शन इंजीनियर हैं, उनके लिए यहाँ पर स्थितियाँ बहुत बेहतरीन है। और साथ ही साथ जो लोग लॉयर्स हैं और जो सर्जन हैं उनके लिए यहाँ पर बहुत अच्छा पैकेज, बहुत अच्छी डील या कोई न कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अवार्ड रिवार्ड वाली स्थिति हो सकती है। हो सकता है आप कोई केस कोई ऐसा जीत जाए जो मिसाल बन जाए, कोई ऐसा ऑपरेशन आप कर दें सर्जन होते हुए कि वो एक मिसाल बन सकती है कि ऐसा ऑपरेशन आज तक हुआ ही नहीं जो आपने ऑपरेशन कर दिया। तो ये स्थितियां आपको देखने को मिल सकती है।
जो लोग जॉब कर रहे हैं उनके लिए भी स्थितियां अप्रेजल वाली है, अर्थात आपके जॉब में भी इंप्रूवमेंट होने वाली है। अगर आप जॉब चेंज नहीं करते हैं, कोई नेक्स्ट कोई जॉब स्विच करना है वो नहीं करते हैं, जहाँ पर है वहीं रहते हैं, तब भी आपके डेवलपमेंट होने के योग हैं। जो लोग जो लोग कम्युनिकेशन में काम करते हैं, जो लोग मार्केटिंग से संबंधित है, इंश्योरेंस से संबंधित है, ये टेलीकॉम सेक्टर से संबंधित है, या वो लोग जो कोई कोई चैनल में एंकर है या स्टैंड अप आर्टिस्ट हैं, सिंगर हैं, राइटर्स हैं या पत्रकार बंधु हैं, उनके लिए इस समय एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्रिएशन का भी है। आपकी कोई न कोई रिपोर्ट एक पर तहलका मचा सकती है या आपको नेम फेम में ला सकती है, लाइमलाइट में ला सकती है। कागज, कपड़ा, printing, textile, mobile phone accessories, इससे संबंधित जो लोग भी कामकाज करते हैं, उन बिजनेस जो बिजनेसमैन हैं उनके लिए यहाँ पर बहुत अच्छी स्थिति है। और जो लोग रेडीमेड से संबंधित काम करते हैं या ड्रेस डिजाइनिंग से संबंधित काम करते हैं उनके लिए भी स्थितियाँ बहुत शानदार है। सॉफ्टवेयर से संबंधित कामकाज करने वाले, एमएनसी में कामकाज करने वाले, आईटी सेक्टर के लोग और वो लोग जो एप्लीकेशन से संबंधित कोई कामकाज करते हैं उन लोगों के लिए भी अप्रैल 2023 बहुत शानदार वॉल्यूम का भी है, या आपको नए ढंग से, नई टेक्नोलॉजी, नए लोगों के साथ में, नए एनवायरनमेंट में काम करने का मौका मिल सकता है। और जो लोग एब्रॉड जाना चाहते हैं, एब्रॉड जाने के लिए ट्राई कर रहे थे, उन लोगों को यहाँ पर ऑप्शन मिल सकता है एक प्रकार से ट्रेनिंग का, या फिर आपको वहाँ एब्रॉड में जा कर के कोई काम करने का एक प्रकार से आपको वो अच्छा अवसर मिल सकता है जिसको आपको इनकैश करना ही चाहिए। तो यहाँ पर आपके कामकाज में जो लोगों के पास जॉब नहीं है उन लोगों को भी मैं ये बोल सकता हूँ कि यदि जॉब नहीं मिल पा रही है तो आप अपनी कोशिश छोड़ें नहीं और अपना कोई न कोई छोटा मोटा काम करने की कोशिश करें, वो भी आपको यहाँ पे पे आपको कर सकता है, या आपको जो भी जॉब मिले उसको एक बार ले लेनी चाहिए, वो आपके लिए बेटर रहेगा। जॉब चेंज करना तो आपके हाथ में है, अगर जॉब नहीं जमी तो आप कभी भी छोड़ सकते हैं, लेकिन जॉब में हाँ करना या कोई जॉब आपको दे रहा है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको जो भी जॉब मिले आप एक बार उसको एक्सेप्ट करके उसमें काम करना स्टार्ट करें, सीखने को तो मिलेगा ही मिलेगा। तो यहाँ पर कैरियर में स्थितियाँ आपके लिए बहुत बेहतरीन बनी हुई है और आपको इसका फ़ायदा उठाना चाहिए। साथ में मैं ये भी जोड़ देता हूँ कि आप में से जो भी लोग फैशन एंड कॉस्मेटिक्स से संबंधित कामकाज करते हैं या वो लोग जो एंटीक या हैंडीक्राफ्ट का काम करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, उन लोगों का वॉल्यूम भी यहाँ पर बेहतरीन होने वाला है। उनको भी बहुत बड़ी डील या नए नए असाइनमेंट मिलने के योग है। आ, आपको हो सकता है बाहर जाना पड़ेगा कोई डील को क्रैक करने के लिए या कोई बहुत बड़ी डील में साइन करने के लिए, ये संभावनाएं भी है।
आइए अब बात करें मासिक राशिफल अप्रैल 2023 के उपायों के बारे में। राशि से एट्थ हाउस में राहु विराजमान है। वो राहु आपको इंट्यूशन देता है लेकिन आपको कंफ्यूजन भी देता है। राशि से एट्थ हाउस में राहु आपको वेवरिंग थॉट दे सकता है, थॉट प्रोसेस में उलझा सकता है। और जो लोग पार्किंसन के मरीज हैं या जो लोग अल्जाइमर्स के मरीज हैं उनके लिए राशि से एट्थ हाउस का राहु अच्छा नहीं माना जाता है। तो ऐसी स्थिति में राहु के उपाय करने की आवश्यकता पड़ेगी। राहु के उपाय में राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना बहुत अच्छा माना जाता है। जो लोग इतना लंबा पाठ नहीं कर सकते हैं वो ओम राम रावे नमः छोटे से मंत्र का जाप कर सकते हैं। हर शनिवार को जो पूजा में नारियल यूज़ करते हैं जटा वाला, वो लेना है, उसे क्लॉकवाइज अपने सर के ऊपर से ग्यारह बार घुमाना है। शनिवार की सुबह ही नौ से साढ़े दस के बीच में जब राहु काल होता है उस नारियल को जल में विसर्जित करना है, चाहे पानी की बाल्टी में ही डालें। जब वापस याद आता है तो नारियल को लेकर के कचरे में फेंकना है, पानी को फ्लश कर देना है। सिंपल ढंग से प्रैक्टिकल होते हुए भी आप उपाय कर सकते हैं। जो एब्रॉड में बैठे हुए हैं वो शायद नारियल वाला उपाय नहीं कर पाएंगे, लेकिन छोटा सा मंत्र ओम राम रावे नमः ये तो कर ही सकते हैं। राम रक्षा स्तोत्र सुन ही सकते हैं जब भी आप ड्राइव कर रहे हो या आप ट्राम में आ रहे हो, बस से आ रहे हैं, आप घर पे आ रहे हैं या ऑफिस जा रहे हैं, तब भी आप ये पाठ सुन सकते हैं, उससे भी आपको फायदा मिलेगा। राशि से एट्थ हाउस में बुध विराजमान है। आपकी राशि के अधिपति होते हुए, आपकी राशि से टेंथ हाउस होता है कर्म के अधिपति होते हुए, जब आप बुध का उपाय करेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस और आपके बिजनेस में जो भी अड़चन है उसका समाधान होगा। तो आपको बुध के लिए गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करना है और हर बुधवार को हरी दाल या हरी वस्तुओं का, हरी घास जानवरों को डालते हैं वो भी कर सकते हैं। हरी दाल का दान कर सकते हैं जरूरतमंद को, और नित्य गणपति अथर्वशीर्ष या ओम गंग गणपति नमः इस छोटे से मंत्र का जाप कर सकते हैं। बाईस अप्रैल 2023 से बृहस्पति राशि से एट्थ हाउस में आ जाएंगे, तब आपको बृहस्पति की उपासना या विष्णु की पूजा उपासना की आवश्यकता पड़ेगी अगले एक साल के लिए, एक मई 2024 तक के लिए। तो आपको 22 अप्रैल से नित्य विष्णु भगवान पर, विष्णु प्रतिमा पर अभिषेक करना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते हुए, पुरुष सूक्त मंत्र स्तोत्र का पाठ करते हुए हर थर्सडे को आप पीली वस्तुओं का, पीले फलों का दान कर सकते हैं। और आपको जब भी समय मिले, जब भी सामर्थ्य जितनी भी हो, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना चाहिए। आसपास जहाँ पर भी पीपल का पेड़ हो, वटवृक्ष हो, वहाँ पर पानी सींचें या अपने हाथों से ये पेड़ लगाने का प्रयास करें, उसकी देखभाल करें, बहुत ज़्यादा शुभ फल मिलेंगे। आइए अब बात करें रत्नों की। मैं हमेशा रत्नों के बारे में बोलता रहता हूँ क्योंकि रत्नों के अंदर स्ट्रेंथ है, पावर है, और इसीलिए राजा महाराजाओं के समय काल से लगा करके आज के युग के धनवान व्यक्ति तक मूल्यवान रत्न पहनते हैं। लेकिन आपको बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आप उपरत्न एक बार पहन करके वो एक्सपेरिमेंट करिए, ट्राई कीजिए, यदि आपको उसमें अच्छा लगता है तो फिर ओरिजिनल रत्न पर पैसा खर्च करिए, अन्यथा व्यर्थ में ही हजारों रुपए वेस्ट मत करिए।
आपको अपनी राशि के जो तीन त्रिकोण हैं, आपको हीरा, पन्ना, नीलम, रत्न या उपरत्न धारण करना हमेशा शुभ रहेगा। इससे शरीर का सुख, जीवन का सुख, आपको प्रसिद्धि और आपको कैरियर का सुख और आपको भाग्य का सुख, ये सब कुछ मिलेगा इन तीन रत्नों के प्रभाव से। और इसे ही भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट कहा जाता है। और हम जो भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट का निर्माण करते हैं उसमें बीसा यंत्र और जोड़ देते हैं, जिससे वो और ज़्यादा उपयोगी बन जाता है। जो लोग अपनी राशि के लक्ष्मी योगों को, धन योगों को बलवान बनाना चाहते हैं, उन लोगों को जो, जो कन्या राशि का लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट है वो धारण करना चाहिए। उसमें चार उपरत्न होंगे और ये आपकी राशि के लक्ष्मी योगों को स्ट्रेंथ देंगे और इससे फाइनेंशियल नीड आपकी पूरी होगी या उसका रास्ता बनेगा। आपको इन लॉकेट के बारे में अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित कर सकते हैं और आप चाहें तो घर बैठे मंगवा भी सकते हैं। ये जो राशिफल आपने सुना है अभी तक, मैंने आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके बतलाया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के संदर्भ में इस राशिफल को और सटीकता से जान सकते हैं, क्योंकि जन्म कुंडली आपकी अपनी है, उसमें योग, दुर्योग, दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा सब कुछ आपको एज इट इज फल करती रहेगी। इस गोचर फल में कुछ अच्छा या कुछ बुरा हो सकता है, वो सिर्फ उसमें इम्पैक्ट करेगा। और यूँ भी जब जीवन में समस्याएं ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो, कोई बहुत बड़ा डिसीजन करना हो, तब अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर करवाना चाहिए। और आज के ज़माने में तो कुंडली का विश्लेषण आप अपने घर बैठे भी करवा सकते हैं, बहुत ईजी मेथड हो गया है। स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करके अपॉइंटमेंट फिक्स करना है। वो आपको एक प्रोसीजर बताएंगे, वो प्रोसीजर फॉलो करना है और फिर आप और मैं फ़ोन पर या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर आपकी अपनी कंट्री के समय के हिसाब से, आपकी अपनी कन्वीनियंट समय के हिसाब से बात कर पाएंगे और जो भी आपकी समस्या उस पर डिस्कस कर पाएंगे और जो उपाय होंगे वो मैं आपको लिखित के रूप में आपको बताऊंगा भी सही और आप तक लिखित रूप में पहुंचाऊंगा भी। आप और मैं ही बात करेंगे, बीच में तीसरा कोई भी नहीं होगा, इसलिए आप अपनी पर्सनल से पर्सनल प्रॉब्लम भी शेयर कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं, निसंकोच आप अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं। उसमें कोई भी मिस्टेक या कुछ भी उसका जानकारी का यूज़ मेरे द्वारा नहीं होगा, इतनी मैं आपको भरोसा दिलवा सकता हूँ। मैं कामना करता हूँ और हमेशा करता रहूँगा कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का, छोटे-छोटे बच्चों का और घर की महिलाओं का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, अपने बुजुर्गों का सम्मान करें। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, मेरा नमस्कार और बहुत बहुत धन्यवाद।